और इस वक्त बड़ी खबर आ रही है इश्याई गेमों में पुरुष डबल टेनिस मुकाबले में भारत ने गोल्ड अपने नाम कर लिया है अभी हम आपको बता रहे थे रोहन बुपन्ना और दिविच शरन की जोड़ी जोकी सेकिंड सेट में आगे चल रही थी जीत करके वो सेट एक और गोल्ड और इसके साथ ही भारत की जोली में छे गोल्ड आ गए हैं इस बड़ी जीत के साथ एश्याई गेम्स में भारत को छटा गोल्ड मेडल दिलाया है टेनिस के मुकाबले में पुरुष डबल्स का ये मुकाबला इसमें रोहन बुपन्ना और द अच्छी खबर और बड़ी खबर एश्याई गेम्स से पुरुष डबल्स मुकाबले को लेकर रोहन बुपन्ना और दिविज शरन ने शुरुआत से ही शांदार प्रदशिन करते हुए गोल्ड अपने नाम कर लिया है और इसके साथ ही अंक तालिका में अच्छे गोल्ड म दिविज शरन ने लगातार इस मुकाबले में अच्छा प्रदशिन किया दोनों सेट जीते और इसके साथ ही एक और गोल्ड भारत को दिला दिया जिस तरह से रोहन बोपना जुकी ज़्यादे एक्सपीरियंस है दिविच्छन को लेकर जिस तरह का पदर्शिन किया यह वापा से शाल साबित कर दिया कि टैनिस में भारत पावर हाउस है पिछले एश्या ही खेलों में भारत के आशलेटों को 11 गोल्ड मेडल मिला था इस जो संख्या है यह क्रॉस करने वाला है भारत यह बात तो बिल्कुल टैय हो गया कि इसके आगे बॉक्सिंग का इवेंट होना है एसलेटिक्स अभी शुरू नहीं हुई है तो इससे पहले इच्छे गोल्ड मेडल आ चुके है तो यह बात तो तैय है कि पिछले जो एश्या गेम्स में काम्याबी की शिखर छूता हुआ छटा गोल्ड मेडल जहां पुरुष डाबल्स टेनिस के मुकाबले में भारत ने जीता है गोल्ड मेडल